हलो दोस्तों, वेलकम टू, मेरा यूटूब चैनल हरी टेक्निकल, आप सब दोस्तों को मेरा इस चैनल में स्वागत है, दोस्तों, जो नए दोस्त देख रहे हैं, नीचे देखिए सब्सक्राइब लिखाया, उसको प्रेस कर दीजिए, और बेल एकन आएगा, उसको प्रेस् क कर दिए उससे क्या होगा दोस्तों जो भी वीडियो डालूंगा आप लोगों पास नोटिफिकेसन जाएगा और मेरा लेटेस लेटेस वीडियो जो एलेडी का उपर है आप फास फास देख सकते हैं आप बहुत कुछ सीख सकते हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना म मैं के इतना भेलू का लगा सकता हूं तो ये डाउट आज इस वीडियो में एकदम क्लियर करने वाला हूं दोस्तों आप लोग वीडियो को लास देखते रहिए और समझञ लिजए कोन सा भेलू का कौन सा क्यपासिटर लगा है ठीक है दोस्तों तो चलिए दोस्तों वीडि 53 बोल्ट और 4.7 यूए का भी आप लगा सकते हैं ये दो चोटा वाला जो ब्लिंकिंग का प्रोब्लम आता है ये दो कैपसिटर आप कोई भी लगा सकते हैं 50 बोल्ट का लगाए ये 63 बोल्ट का दोनों काम करेगा एक सरकीट में 9 वाट हो या 67 वाट हो ठीक है दोस्तों ये द देखिए ये 63 बोल्ट और इसका भेलू है 4.7 ये तो दोस्तों ये चोटा वाला केपसिटर ये दो ब्लिंकिंग का प्रोब्लम है वो भी ये कोई भी लगा सकते हैं ठीक है अगर खराब हो गया है तो आप 50 का भी लगाई है या 63 का दोनों इस्तमाल कर सकते हैं ठीक है दोस् इलेक्टोलाइट बड़ा वाला केपसिटर का उपर मैं बात बता रहा हूं तो दोस्तों ये देखिए ये मैं बता रहा हूं ये चोटा वाला सरकीट है ये चोटा वाला सरकीट है लेकिन दोस्तों इसमें देखिए ये जो मैं मेरा केपसिटर लगा हुआ है ये 400 वॉल्ट 4.7 UF का है और दोस्तों ये बहुत दमदार सर्कीट है इससे में 18 वाट 23 वाट और दोस्तों 24 वाट का भी LED ग्लोक कर सकता इससे और इसका मैं वीडियो भी बनाया हूँ जाके देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा ठीक है दोस्तों तो ये तो होगा इस सर लुक्तार है कीया जो खकी तो ये जो केपसिटर इलेक्तोलाय केपसिटर बड़ा वाला ये कौन सा कौन सा ब्हेलू का इस्टमाल करेंगे तो आपका काम करेंगा तो दोस्तों इसका इस समीं आप 82 UF और 80 बोल्ट का भी लगा सकते हैं 100 बोल्ट और 100 इउएप का भी लगा स लेकिन दोस्तों यह अर्याटी से उपन तक आप पसान आए ठीक है दोस्तों मैंने आप कैपासिटर चेंज कर सकते हैं ठीक है दोस्तों अगर दोस्तों यह वीडियो आप लोगों पसंद आए तो लाइक कीजिए कमेंट कीजिए और दोस्तों बेल आइकन दबाना मत भूलिए थैंक यू फॉर वाच हरी टेकनिकल थैंक्स